नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का vivek mishra trading में। इस मिस्टर हम लोग जिस कंपनी को डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो में Shree Renuka Sugars लिमिटेड है। इसके क्वार्टर फोर के रिजल्ट आ गए हैं दोस्तों, तो कैसे आए हैं नतीजे उसको हम लोग डिस्कस करेंगे और साथ में इसके जो शुगर SECTOR को लेके जो खबर चल रही है लेटेस्ट में उसके बारे में भी चर्चा करेंगे। कंपैरिजन करेंगे लास्ट ईयर से कि कैसे क्वार्टर आए हैं इस बार के, और पिछले क्वार्टर से भी कंपेयर करेंगे कि लास्ट क्वार्टर थ्री में कैसे रिजल्ट बने थे। तो दोनों का आपको बढ़िया से यहाँ पे डाटा मिल पाएगा, जिससे आप प्रेडिक्ट कर सकते हैं कि कितना अच्छा परफॉर्म किया है पिछले ईयर से और पिछले क्वार्टर से। तो सारी चीज़ें हम लोग विस्तार से समझने वाले हैं इस वीडियो में। वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। जो चैनल पे नए हो चैनल सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल ऑल पे रखें जिससे आने वाले नेक्स्ट अपडेट आपसे मिस ना हो। आप दोस्तों टेलीग्राम पे भी ज्वाइन कर सकते हैं news, dividend announcement, quarterly earning results के लिए, उसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और ये वीडियो जो है ये मॉर्निंग में हो रही है क्योंकि रात को मैं रिकॉर्ड नहीं कर पाया था, और आज अभी हम लोग इसको मार्केट ओपन होने से पहले ही समझ लेते हैं, जो कि काफ़ी अच्छा रहने वाला है। तो टेलीग्राम का भी लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है दोस्तों। मेंबरशिप का भी यहाँ पे आप ज्वाइन करेंगे। अभी मैंने कम्युनिटी पोस्ट में भी एक पोस्ट कर रखा है कमेंट, उससे आपको और इन्फो लग जाएगा पता वी I P membership का, क्योंकि पहले सिर्फ ऐसा ही था कि जो लोग ज्वाइन करते थे उन्हीं को वो मैसेज दिखता था, पर अभी मैंने पब्लिकली पोस्ट कर दिया है तो वो आप सभी को दिख पाएगा कि क्या चीज़ें हैं। और आप सेम चीज़ टेलीग्राम पे भी कर सकते हैं। अगर आपका कोई डाउट है कमेंट में बताइएगा। चलिए फटाफट समझते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों रेणुका शुगर की कंडीशन पे बात कर लेते हैं। जैसे कि उड़ती उड़ती खबर आई थी कि जिस तरीके से राइस पे गवर्नमेंट ने, आपको पता होगा पिछले टाइम पे एक तरीके से निर्यात पे, एक्सपोर्ट पे, जो बाहरी देशों में हम लोग सप्लाई कर रहे थे राइस, उस पे इंडिया ने थोड़ा बैन एक तरीके से कह लीजिए लगाया था, ताकि क्योंकि अपने इंडिया में ऐसा ना हो कि सब अपने इंडिया की ही हम पूर्ति ना कर पाए एक तरीके से, तो जिससे डाटा गवर्नमेंट से चेक होते हुए एक्सपोर्ट हो, जिससे गवर्नमेंट को डाटा पता रहे कि अपने पास कितना मात्रा में अभी राइस है। उसी तरीके से शुगर का भी गवर्नमेंट ने किया, मतलब कर सकती है ऐसा लोग बोल रहे हैं। वैसे खबर तो आ ही चुकी है, तो उस खबर को हम लोग डिस्कस करते हैं और मैं आपको और इन्फो देता हूं कि क्या शुगर पे भी एक्सपोर्ट बैन लगने वाली जो संभावना है वो क्या है और उसमें गवर्नमेंट ने क्या छूट दे रखी है और क्या चीज़ें हैं, वो सारी चीज़ें हम लोग इस वीडियो में समझते हैं। तो forty four rupees eighty five पैसे के अराउंड अभी ये शेयर ट्रेड कर रहा है। अच्छी खासी मार्केट कैपिटल HOLD करता है। अभी करंटली देखा जाए दोस्तों तो शुगर फील्ड में अपने इंडिया पे सबसे बड़ी मार्केट कैपिटल यही HOLD कर रहा है श्री रेणुका शुगर। तो बाकी इसके नीचे सभी आ जाते हैं, सभी इसके नीचे ही हैं, तो टॉप पे अभी सबसे बड़ी मार्केट कैपिटल यही HOLD कर रहा है। तो खबर को समझते हैं। तो देखिए दोस्तों, जो गवर्नमेंट ने एक तरीके से एक्सपोर्ट जो है, शुगर एक्सपोर्ट है, उसके ऊपर थोड़ी सी लिमिट लगा दी है कि आप एक लिमिट के अनुसार ही बेचिए, अभी बाहर एक्सपोर्ट करिए, क्योंकि हम लोग भले ही बड़ी मात्रा में एक्सपोर्ट करते हैं, मतलब एक तरीके से देखा जाए दोस्तों तो ब्राज़ील के बाद हमारा ही नंबर आता है पूरे वर्ल्ड में शुगर प्रोड्यूसर का। तो इस तरीके से हम लोग एक्सपोर्ट भी करते हैं। और देखा जाए तो दोस्तों ये इसलिए गवर्नमेंट ने ऐसा कदम इसलिए उठाया है, गवर्नमेंट ने बताया है दोस्तों, बेसिकली ये चीज़ है, सिंपल सी बात में बताऊं मैं आपको, तो इन्होंने बोल रखा है कि आप दस मिलियन के अंदर अंदर या दस मिलियन तक ही, दस मिलियन टन तक ही करिए, ठीक है। तो इससे क्या होगा कि जो अपने इंडिया में जो सप्लाई है वो थोड़ी और बेटर हो जाएगी और प्राइस उससे वजह से जो डोमेस्टिक प्राइस हैं चीनी के वो थोड़े डाउन होंगे, जिससे जो यहाँ के नॉर्मल पब्लिक है उसको थोड़ा राहत मिलेगी शुगर खरीदने में। जिससे कि आपको पता ही होगा कि हर चीज़ का ही रेट इंक्रीज़ हुआ था, तो जैसे पेट्रोल के लिए, पेट्रोल डीजल के लिए उन्होंने एक्साइज ड्यूटी कम कर दी, उसी तरीके से बाकी चीज़ों के लिए जैसे स्टील का भी आपको पता होगा वहाँ पे भी जो एक्सपोर्ट ड्यूटी थी उसमें थोड़ा चेंजेस किया गवर्नमेंट ने, जिससे कि वो SECTOR में भी काफ़ी डाउनफॉल देखने को मिला था। उसी तरीके से इसके लिए भी कदम उठाया गया है ताकि जो इंडियन पब्लिक है उनको थोड़ा एक सही रेट में मिल पाए। पर यहाँ पे जो एक तरीके से इन्होंने कमेंट कर रखा है संदीप ने कि शुगर जो एक्सपोर्ट है वो जो रिस्ट्रिक्शन है वो एक तरीके से देखा जाए तो आ, कोई इतनी दिक्कत वाली बात नहीं है, क्योंकि टेन मिलियन जो टन हम लोग लिमिट है वो काफ़ी ज़्यादा सस्टेनेबल है, ठीक है। तो इसकी वजह से जो एक्सपोर्ट है वो एक तरीके से देखा जाए तो एक अच्छे ही जोन में है, कोई इससे दिक्कत की बात नहीं है। तो ये काफ़ी अच्छी बात है। और क्योंकि इससे क्या होगा कि आपको पता ही है पिछले टाइम पे भी हम लोगों ने अच्छे मात्रा में किया था एक्सपोर्ट, तो क्लियरली देखा जाए तो गवर्नमेंट ने ये जो थोड़ा इंक्रीज़ किया है वो सही ही है। और शुगर जो प्रोडक्शन हमारे कंट्री में लास्ट ईयर हुई थी वो थी thirty five point five million ton, जिसमें से बहुत बेहतर नंबर आ जाता है। और इस वजह से जो ग्रोथ है अपने इंडिया में ही हम लोग बहुत बड़ी मात्रा में शुगर यूज़ हो जाती है, तो उस वजह से जो सप्लाई है थोड़ी अपने इंडिया का जो डोमेस्टिक प्राइस है वो बेटर हो जाए। तो ये एक देखा जाए दोस्तों तो सॉल्यूशन है ताकि प्राइस जो है शुगर कंपनियों के वो थोड़े कम करें, इनको थोड़ा जो नॉर्मल पब्लिक है उसको थोड़ा अच्छा फील हो, क्योंकि बहुत टाइम से इन सभी कंपनियों ने, कोई भी SECTOR की कंपनियां हों दोस्तों, काफ़ी अच्छा प्रॉफिट बनाई है। तो गवर्नमेंट की तरफ से एक तरीके से थोड़ी रोक लगी है कि थोड़ी लिमिट में करो और जिससे कि जो यहाँ के नॉर्मल पब्लिक है उनका भी भला हो सके। तो एक तरीके से नॉर्मल पब्लिक के लिए अच्छी खबर है कि प्राइस अब थोड़े चीनियों के कम होते हुए दिखाई देंगे, पर कंपनियों के लिए देखा जाए एक तरीके से तो वो क्योंकि डायरेक्ट न्यूज़ आई है उस वजह से इसमें डाउनफॉल देखने को हमको मिल जाता है। अब बात करेंगे इस न्यूज़ से क्या होता है, तो ये देखिए दोस्तों ये टेम्पररी है, ठीक है, इसका कोई इतना दिक्कत नहीं पड़ने वाला है। और टेन मिलियन जो टन का एक्सपोर्ट है वो एक तरीके से देखा जाए तो अच्छी बड़ी लिमिट है, कोई छोटी लिमिट नहीं है, तो उससे भी इतना ज़्यादा इफेक्ट नहीं पड़ना चाहिए। पर क्योंकि खबर अचानक से आती है और नेगेटिव सेंटिमेंट्स होते हैं तो वो डाउनफॉल दिखाता है, तो उसकी वजह से हम लोगों को कल डाउनफॉल देखने को मिला था। अब हम श्री रेणुका शुगर की बात करते हैं, इसके क्वार्टर फोर को रिजल्ट को डिस्कस करते हैं। अच्छी एक मार्केट कैपिटल HOLD करता है दोस्तों। बारह महीने की बात करें तो हम लोगों को सत्ताईस परसेंट प्रॉफिट ग्रोथ हुआ है, चौदह परसेंट सेल ग्रोथ भी हुआ है। तो यहाँ पे सिर्फ दोस्तों शुगर से ही प्रॉफिट नहीं, इसको इथेनॉल से भी पावर प्रॉफिट होता है और पावर SECTOR से भी प्रॉफिट होता है, ठीक है। तो इस तरीके से इथेनॉल का भी मात्रा आपको जैसे कि मैंने बीच बीच में बताते रहा हूँ बार बार कि बीस परसेंट इंक्रीज कर दिया है। पहले दस परसेंट होता था पेट्रोल डीजल में, इसके जो होता था एक तरीके से ब्लेंड करते थे इथेनॉल को, उसी में मिक्स करते थे, तो उसकी मात्रा इंक्रीज की गई, जिसकी वजह से इन लोगों की कंपनियों की जो इथेनॉल की सेल थी वो इंक्रीज हुई, जिसकी वजह से इनका प्रॉफिट अल्टीमेटली अच्छा हुआ, थोड़ा और बेटर आने लग गया। तो शुगर से प्रॉफिट होता ही होता है, इथेनॉल और पावर SECTOR से भी हो रहा है। और अभी जो रिजल्ट आए हैं दोस्तों वो बहुत शानदार आए हैं, दो सौ पैंसठ परसेंट की रिजल्ट में ग्रोथ है, तो वो भी हम लोग समझते हैं और क्लियरली उसी पॉइंट ऑफ व्यू से हम लोग इसको आगे डिस्कस करते हैं। तो यहाँ पे ध्यान से देखिए दोस्तों, अभी हम लोग मार्च का रिजल्ट डिस्कस करेंगे जो कि इसका क्वार्टर फोर हो जाता है, और फिर उसके बाद हम लोग ये क्वार्टर थ्री का रिजल्ट डिस्कस करेंगे। और इसी के साथ में दोस्तों हम लोगों को देखने को मिल जाएगा कि हम लोग लास्ट ईयर का जो रिजल्ट है क्वार्टर फोर का वो भी हम लोग इसमें देख लेते हैं। तो लास्ट ईयर इसी टाइम पे कंपनी को चौवालीस करोड़ का लॉस हुआ था और इस बार जो है एक सौ छप्पन करोड़ का प्रॉफिट हुआ है। तो बहुत बेहतरीन बात है इस कंपनी के लिए। और आप पुराने डाटास देखेंगे दोस्तों तो यहाँ जून दो हज़ार उन्नीस से लेके एक बार जो इसका डाटा है, क्योंकि अदर इनकम इसमें ऐड हुई थी तो वो उसको हम पर्टिकुलरली काउंट नहीं करेंगे, इसलिए आपको नेट प्रॉफिट में काफ़ी बड़ा नंबर दिख रहा है। पर अगर हम लोग नॉर्मली बात करें जो जनरली होता है तो वन फाइव करोड़ का था, तो एक सौ पाँच करोड़ का था, तो उससे काफ़ी बेटर ये नंबर है। पिछले क्वार्टर से भी बहुत अच्छा रिजल्ट है। पिछले क्वार्टर से ऑलरेडी मैंने आपको बताया कि जो रिजल्ट है इस बार के वो दो सौ छप्पन परसेंट बेटर्स हैं, तो ये काफ़ी अच्छी बात बेटर है। और इसी तरीके से ऑपरेटिंग प्रॉफिट में भी हम लोगों को इस बार के जो रिजल्ट हैं वो काफ़ी बेहतरीन दिखाई देते हैं। प्रॉफिट बिफोर टैक्स में भी काफ़ी बेटर दिखता है। तो इस वजह से कंपनी का जो डाटा है वो काफ़ी अच्छा नजर आता है और ग्रोथ भी जो है शेयर की वो काफ़ी शानदार यहाँ पे हमको देखने को मिल जाती है। तो इस तरीके से देखा जाए दोस्तों तो अच्छा परफॉर्म किया है। और अगर ईयरली वाइज देखा जाए तो इसके डाटा थोड़े अभी भी, भी नेगेटिव में ही रहे थे, पर क्योंकि ऑपरेटिंग से काफ़ी अच्छा आया है तो आने वाले टाइम पे उम्मीद है कि और बेटर यहाँ से डाटा अब नज़र आएंगे, क्योंकि ग्रोथ जो है वो लगातार बढ़ती जा रही है और कंपनियां उस फील्ड में काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रही हैं। इसके चार्ट पे बात करें दोस्तों तो हमको रिजल्ट पता लग गया है। तो रिजल्ट जो है इस बार के वो काफ़ी अच्छे नज़र आते हैं।
शेयर को जो सपोर्ट मिल रहा है वो थर्टी एट रुपीज़ सिक्सटी पैसे पे है, तो आप स्टॉप लॉस भी इसी पे लगा सकते हैं। और अगर आप BUY करने के लिए जाना चाहते हैं दोस्तों तो अभी आप BUY करने के लिए चालीस रुपये पचपन पैसे से इसको फोर्टी फाइव रुपीज़ के बीच में BUY करिए। और टारगेट जो होगा हम लोगों का दोस्तों, वो पहला टारगेट हम लोग लेके चलने वाले हैं वो हम लोगों को ऑलरेडी सिक्सटी टू रुपीज़ तक दिखता है, रिजल्ट अच्छे हैं, और उसके बाद हम सेवेंटी सिक्स का लेके चलने वाले हैं। तो ये जब टारगेट हिट होगा तो ऑब्वियसली मैं आपको नेक्स्ट टारगेट अपडेट कर दूंगा। फिलहाल इसके ऊपर अगर नीचे के लेवल देखा जाए, अगर जाने का ज़्यादा से ज़्यादा जाने का जो चांसेस दिखता है दोस्तों वो currently thirty three rupees fifty five पैसे का आता है, जो कि बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। तो अगर बहुत बुरी खबर आती है तभी उतना डाउन जाने वाला है, फिलहाल ऐसा कुछ नज़र नहीं आ रहा है। और जो गवर्नमेंट ने ये लिमिट लगाई है वो भी एक अच्छे नंबर के साथ है, तो कोई दिक्कत की बात नहीं रहने वाली है। यही टोटल अपडेट हो जाएगा श्री रेणुका शुगर पे और शुगर SECTOR को लेके एक बड़ी खबर पे। Thanks for watching.